हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको आईब्रोज को घना, काला और खूबसूरत बनाने के लिए, साथ ही आंखों की पलकों को भी लंबा और घना बनाने के लिए एक Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। उसका बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है आपके पतले आईब्रो को घना बनाने के लिए, साथ ही आपके आंखों की पलकों को भी लंबा और घना बनाएगा, जिससे आपके आंखों की खूबसूरती कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी आईब्रोज पतली होती है, उन्हें मेकअप का सहारा लेना पड़ता है। मैं जो नुस्खा बता रही हूँ, ये नुस्खा आपके पतले आईब्रो को घना बनाएगा, साथ ही आपके आंखों की पलकों को भी लंबा घना खूबसूरत बनाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा वैसलीन। आपको वैसलीन लेना है इस तरह से। आप चाहे तो इसको मेल्ट कर सकते हैं। वैसलीन आंखों की पलकों को और आईब्रोज को लंबा करने में, साथ ही घना करने में काफी मदद करता है। इसके इस्तेमाल से आपके आंखों की पलकें खूबसूरत होती हैं, काली होती हैं, घनी होती हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में जैतून का तेल। जैतून का तेल विटामिन ई से भरपूर होता है, जो बालों की ग्रोथ को तेज करता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है बादाम का तेल। बादाम का तेल भी विटामिन ई से भरपूर होता है और इसके इस्तेमाल से भी बालों की ग्रोथ होती है और बाल घने और लंबे होते हैं, साथ ही बाल काले भी होते हैं। थोड़ी सी मात्रा इसकी भी इसमें आपको इस्तेमाल करनी है। अब इन सारी चीजों को आप अच्छे से मिक्स कर लें, जिससे सारा ऑयल वैसलीन के साथ मिक्स हो जाए। आप देख रहे हैं अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसका इस्तेमाल आपको करना है, इसकी थोड़ी सी मात्रा लेनी है और इसे आप अपने आईब्रोज पर और आंखों की पलकों पर अच्छे से लगाएं। आईब्रोज पर लगाने के बाद इसे हल्के हाथों से दो मिनट तक आप मसाज करें, जिससे ये अच्छी तरह से बालों की जड़ों में समा जाए। फिर इसे आप रात भर के लिए लगा के छोड़ दें। इसके इस्तेमाल से आपके पतले आईब्रो घने होंगे और खूबसूरत हो जाएंगे। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को भी क्लिक कर लें नए वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।